हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका किसी ने mobile hack कर रखा है तो आप ये कैसे जान सकते हैं और आप उसे कैसे सही कर सकते हैं। इसमें दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगा कि जैसे कि किसी ने आपकी कॉल फॉरवर्ड तो नहीं कर रखी, जैसे कोई आपके पास कॉल करता है तो वो कॉल आपके पास नहीं जाएगी, वो किसी और के पास जाएगी। अगर आपके कोई फोटो, व्हाट्सअप अगर ये सब यूज कर रहा है या देख रहा है अपने मोबाइल में तो आप वो सब कैसे जान सकते हैं। तो चलिए दोस्तों फिर स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये जानने से पहले बस आप ये वीडियो Like कर दीजिए और आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए। Subscribe करने के बाद में आप इस बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए। फिर इसके बाद में आपको एक और काम करना है, आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पे कमेंट बॉक्स में लिखना है मोबाइल सीक्रेट सेटिंग। अब इसके बाद में दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ कॉल फॉरवर्डिंग का। दोस्तों अगर आपकी किसी ने कॉल फॉरवर्ड कर रखी है तो वो आप कैसे जान सकते हैं। जैसे कि दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि जो वैसे पहले नॉर्मली मोबाइल हुआ करते थे वहां पे सबसे ऊपर आइकन बन जाया करता था, पर अब इन मोबाइल में नहीं बनता है। तो सबसे पहले आप कैसे चेक करेंगे, तो चेक करने वाला जो है वो मैं आपको बताता हूं। चेक करने वाला है star hash six two hash. अब आप सिम से देख सकते हैं सिम वन या टू। तो जैसे मैंने सिम वन पे चेक किया तो इस तरीके का एक मैसेज आता है, आप देख रहे हैं not forward, तो मेरी जो कॉल है वो फॉरवर्ड नहीं है। तो ऐसे ही एक और दूसरा नंबर है इसमें, अगर आपके में ये कोड काम नहीं करता है तो आप ये वाला कोड भी यूज कर सकते हैं, star hash two one hash, आप ये वाला कोड भी यूज कर सकते हैं। तो अगर आपकी कॉल किसी ने फॉरवर्डिंग कर रखी है तो यहाँ पे जो है वो नंबर शो करने लग जाता है, तो आप उसे कैंसिल कैसे करेंगे अगर नंबर आता है तो। तो कैंसिल करने का जो है वो है हैश डबल जीरो टू फिर हैश, ये कोड है और आपको वही सिम सेलेक्ट करनी है। तो फिर आपको करने के बाद फिर आप देखेंगे कि यहां पर आएगा सर्विस हैज बीन डिसेबल्ड। तो इस तरीके से आप अपनी कॉल फॉरवर्ड को रोक सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है कि आपके मोबाइल में आपके दोस्त या और भी कोई लोग आपके फोन में एप्लीकेशन इंस्टॉल कर देते हैं और उस एप्लीकेशन को हाइड कर देते हैं कि आपको पता नहीं चले कि वो एप्लीकेशन कौन सी है। तो सबसे पहले कि वो जो एप्लीकेशन है वो इस जगह से हाइड होती है, सेटिंग में वो एप्लीकेशन रहती है। आप अपने मोबाइल में इस तरीके से जाइए सेटिंग में और यहाँ पर आप एप्लीकेशन में चेक कर सकते हैं कि वो एप्लीकेशन आपके मोबाइल में है या नहीं। अगर आपको लगता है कि कोई एप्लीकेशन ऐसी है जो आपने इंस्टॉल नहीं की है तो आप उस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दीजिए। इसके साथ ही साथ में एक एप्लीकेशन आपको मैं बता रहा हूं, उस एप्लीकेशन को आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस एप्लीकेशन को आप जैसे ओपन करेंगे तो सिर्फ आपको स्कैन या मोबाइल स्कैन करेगा आपका और ये बता देगा कि ऐसा कौन सा एप्लीकेशन है और वो इसी जगह से उस एप्लीकेशन को रिमूव कर देगा। जैसे कि ये ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है, आप देख रहे हैं स्टार्ट स्कैन, तो आपको इस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर ये स्कैनिंग लेता है, फिर स्कैनिंग लेने के बाद यहाँ पे शो कर देता है कि ऐसा कौन सा एप्लीकेशन है। अगर कोई एप्लीकेशन या कुछ भी अगर होता है तो यहाँ पे वो रिमूव वाला ऑप्शन आता है, तो आप उसे रिमूव कर दीजिए। तो मैं आपको दिखाता हूँ पूरा।
तो आप दोस्तों देख रहे हैं कि यहाँ पर कोई भी ऐसा एप्लीकेशन नहीं है। तो इस तरीके से अगर आपको आइकन मिलता है और ये बोलता है your device is clean और आप ऊपर देख रहे हैं अगर यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन होता है तो वहां पर रिमूव का ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा। तो इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाइए इंस्टॉल कीजिए और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और प्लीज Share करना मत भूलना। अगर आपको कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में आप और भी एक्स्ट्रा कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।